नमस्कार दोस्तों, मैं Arvind Kumar vaishnav। आज हम पढ़ेंगे Worldgeography का एक महत्वपूर्ण टॉपिक ज्वालामुखी, Volcano. ज्वालामुखी क्या होता है मैं आपको पूरा विस्तार से बताऊंगा ताकि परीक्षा में आपका इससे प्रश्न गलत नहीं हो। तो वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। ठीक है, बात करेंगे ज्वालामुखी। ज्वालामुखी क्या होता है, जो जहाँ पर महाद्वीप और महासागर मिलते हैं तो वहाँ पे बीच में थोड़ा छिद्र रह जाता है, दरार रह जाती है और दरार में पानी गिर जाता है। महा-, महा-, महासागर पानी चला जाता है नीचे, और नीचे पृथ्वी आप जानते हो कैसी है, ठंडी है गर्म है। तो पृथ्वी का आंतरिक भाग तो गर्म है भी सर, तो आंतरिक भाग गर्म है तो वहाँ जाएगी तो फिर वो भूकंप कंपन करने लग जाती है। तो बहुत बार केवल पृथ्वी कंपन करती है तो उसे हम भूकंप बोलते हैं, और कंपन नहीं करती बीच में मैग्मा बन जाता है और मैग्मा धीरे धीरे ऊपर उठ उठ के लावा के रूप में जमीन पर गिरता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, ज्वालामुखी यानी Volcano बोलते हैं। ठीक है, तो Volcano क्या पूरा विस्तार से हम पढ़ेंगे। तो ज्वालामुखी या Volcano, देखिए इसे हम क्या बोलते हैं, पृथ्वी का सुरक्षा वाल्व बोलते हैं। बहुत बार प्रश्न पूछा गया पृथ्वी का सुरक्षा वाल्व किसे कहते हैं, तो ज्वालामुखी, Volcano, सेफ्टी वाल्व। क्या कहते हैं, सेफ्टी वाल्व ऑफ अर्थ। ठीक है, पृथ्वी का सुरक्षा वाल्व किसे कहते हैं, ज्वालामुखी को। ठीक है, अब ज्वालामुखी कुछ इस प्रकार से होता है, जैसे ये होता है, फिर मैं कहता हूं इसे निकलता है इस प्रकार से, समझने के लिए बता रहा हूं। ठीक है, ऐसे निकलता है। ठीक है, तो अंदर वाला भाग रहता है, ये अंदर वाला, ये अंदर वाला, इसे हम क्या बोलते हैं, मैग्मा बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मैग्मा, लावा नहीं बोलते, ध्यान रखना। इसे हम क्या बोलते हैं, पृथ्वी के भूगर्भ वाले भाग को मैग्मा बोलते हैं। प्रश्न पूछा गया मैग्मा पृथ्वी के कौन से भाग में पाया जाता है, तो मेंटल। मेंटल कौन से भाग में, मेंटल। बताऊंगा पृथ्वी आंतरिक संरचना में आपको बाद में कभी टॉपिक। तो देखिए मेंटल भाग में पाया जाता है। मेंटल के भी किस भाग में पाया जाता है, यूपीएससी में पूछा गया प्रश्न है। तो मेंटल के एस्थेनोस्फीयर भाग में पाया जाता है मैग्मा। मेंटल के एस्थेनोस्फीयर भाग में मैग्मा पाया जाता है। ठीक है, तो क्या समझा हमने कि पृथ्वी के अंदर रहेगा तो उसमें, उसे हम क्या बोलेंगे, मैग्मा, और पृथ्वी से बाहर आते जो जमीन पर गिरेगा उसे हम क्या बोलेंगे, लावा। ठीक है, आगे समझ में। तो ये अंदर तो रहेगा मैग्मा और ये बाहर आएगा यहाँ पे और जमीन पे गिर गया तो ये क्या हो जाएगा, लावा हो जाएगा। ठीक है, तो बात करते हैं और इस आकृति क्या बोलेंगे, ज्वालामुखी शंकु, पर्वत की आकृति को। ठीक है, तो ये बन गया ज्वालामुखी, अंदर वाला भाग मैग्मा, ये कहां पाया जाता है, मेंटल के एस्थेनोस्फीयर में। ठीक है, बाहर आएगा तो अगर जमीन पे गिरेगा तो हम इसे क्या बोलेंगे, लावा। क्या बोलेंगे, लावा। ठीक है, और इस आकृति क्या बोलते हैं, तो पर्वत की आकृति को ज्वालामुखी शंकु कहते हैं। जो पर्वत की आकृति बनती है उसे हम क्या बोलते हैं, ज्वालामुखी शंकु कहते हैं। ठीक है, ओके, आगे हम बात करें, देखिए लावा, अगर लावा जल पर गिरे, अगर वो जरूरी नहीं कि हर बार जमीन पे गिरे, धरती पे गिरे, अगर वो जल में गिर जाए लावा तो उसे हम क्या बोलेंगे, टफ बोलते हैं। क्या बोलते हैं, टफ। अगर लावा जल पर गिरे, गिरे तो उसे हम क्या बोलते हैं, टफ। और अगर ज-, लावा चने की आकृति में गिरे, गोल गोल चने की आकृति में, तो उसे हम क्या बोलेंगे, स्कोरिया। क्या बोलेंगे, स्कोरिया। क्या बोलेंगे, स्कोरिया। वापस सुनना ध्यान से, अगर लावा पृथ्वी यानी जमीन या धरती पर गिरे तो उसे हम लावा ही बोलेंगे मैग्मा को। ठीक है, अगर लावा जल पर गिरे तो उसे हम टफ बोलेंगे। क्या बोलेंगे, टफ। और अगर लावा जमीन पे भी नहीं गिरे और जल पे भी नहीं गिरे और चने की आकृति में गिरे, किस आकृति में? चने की आकृति में गिरे, तो इसमें क्या बोलेंगे? स्कोरिया बोलेंगे, ठीक है। वापस सुनना, लावा मैग्मा अंदर रहेगा, बाहर आते जमीन पे गिरे तो लावा, जल पर गिरे तो टफ, और चने की आकृति में गिरे तो स्कोरिया कहेंगे, ठीक है, क्लियर हो गया। आगे हम बात करें मार्ग, ये वाला मार्ग बीच वाला, इसे हम क्या बोलेंगे? छिद्र या फिर नली, क्या बोलेंगे? या तो छिद्र या फिर क्या बोलेंगे? नली बोलेंगे, ठीक है। फिर एक खड्डा बनाएंगे, गड्ढा, तो अगर एक छोटा गड्ढा बनेगा ज्वालामुखी पर्वत, ज्वालामुखी शंकु अगर छोटा गड्ढा बनाएगा तो उसे हम क्या बोलेंगे? क्रेटर, क्या बोलेंगे? क्रेटर। और अगर बड़ा गड्ढा बनाएगा, बड़ा गड्ढा, तो उसे हम क्या बोलेंगे? काला डेरा। पढ़ते हैं हम ज्योग्राफी में कि पुष्कर झील काला डेरा का उदाहरण है और नक्की झील क्रेटर का उदाहरण है, पढ़ते नहीं पढ़ते? तो यानी सुनो, मार्ग, इसे हम क्या बोलेंगे? छिद्र या नली। अगर छोटा खड्डा बनाएगी तो इसे हम क्या बोलेंगे? क्रेटर। और अगर बड़ा खड्डा बनाएगी तो क्या बोलेंगे? काला डेरा या काल डेरा, ठीक है। हो गया समझ में कि अगर इसे हम बोलेंगे मार्ग या छिद्र, अगर छोटा गड्ढा बनाएगी तो क्रेटर, बड़ा खड्डा काला डेरा, छोटा खड्डा क्रेटर, बड़ा खड्डा काला डेरा, मार्ग छिद्र या नली, ओके, ठीक है। अब बात करेंगे लावा से कौन सी चट्टान का निर्माण होता है, तो लावा से आग्नेय चट्टान का निर्माण होता है। चट्टानें तीन प्रकार की होती हैं, आग्नेय, अवसादी, कायांतरित। तो लावा से आग्नेय चट्टान का निर्माण होता है, ठीक है, लावा से आग्नेय चट्टान बनती है, ठीक है। ज्वालामुखी से क्या क्या निकलते हैं, प्रश्न पूछा गया कि ज्वालामुखी से कौन कौन से पदार्थ निकलते हैं, तो जलवाष्प निकलती है, सल्फर डाइऑक्साइड यानी एस ओ टू निकलती है, कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, और इसमें जिप्सम भी निकलता है, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, बहुत सारी गैसें निकलती है। लेकिन सर्वाधिक ज्वालामुखी से क्या निकलता है, तो जलवाष्प निकलती है, लगभग साठ से नब्बे प्रतिशत निकलती है जलवाष्प। तो जलवाष्प क्या निकलती है, सर्वाधिक निकलती है, जलवाष्प सर्वाधिक निकलती हैं। तो देखिए ज्वालामुखी से क्या क्या निकलते हैं, जलवाष्प, sulphur dioxide, carbon dioxide, gypsum, और सर्वाधिक क्या निकलता है इसमें, तो जलवाष्प निकलता है, लगभग साठ से नब्बे प्रतिशत के बीच में पाया जाता है, अलग अलग बुक में अलग अलग देर का, ठीक है। फिर बात करें ज्वालामुखी से निकलने वाले टुकड़े होते हैं, टुकड़े, तो अगर छोटे टुकड़े हो तो हम क्या बोलते हैं, लेपिली, और बड़े टुकड़ों को बम। ज्वालामुखी से निकलने वाले टुकड़े अगर बड़े हो तो बड़े को क्या बोलेंगे, बम, क्या बोलेंगे, बम। और छोटे टुकड़े होंगे तो हम क्या बोलेंगे, लेपिली, क्या बोलेंगे, लेपिली, ठीक है। आगे होगा समझ में नहीं आए तो रिपीट कर लेना, स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे और करते हैं। ज्वालामुखी के प्रकार की बात करें तो पहले हम उद्गार के आधार पर बात करेंगे, फिर समय के आधार पर बात करेंगे। नॉर्मल प्रकार पहले मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ से प्रश्न वैसे कम ही पुटअप होता है। देखिए ज्वालामुखी के प्रकार उद्गार के आधार पर, ठीक है, पांच मुख्य प्रकार होते हैं। पहला हवाई प्रकार। हवाई प्रकार कैसा होता है, यहाँ पे शांत उद्गार होता है और लावा पृथ्वी पर फैल जाता है। हवाई प्रकार के अंदर शांत उद्गार होता है, उद्गार शांत होता है, ठीक है, और लावा पृथ्वी पर फैल जाता है। कहाँ पर फटा था, तो हवाई द्वीप पर फटा था, हवाई द्वीप पर फटा था। और हवाई द्वीप, हवाई द्वीप के लोग इसे क्या कहते हैं, अग्नि देवी के रूप में पूजते हैं। हवाई द्वीप के लोग इसे अग्नि देवी के रूप में पूजते हैं। और अग्नि की कौन सी राशि, तो अग्नि की केश राशि के रूप में पूजते हैं, अग्नि की केश राशि, ठीक है। तो पहला कौन सा, हवाई प्रकार, शांत उद्गार व लावा पृथ्वी पर फैल जाता है, ठीक है, हवाई द्वीप पर फटा था, हवाई द्वीप के लोग इसे अग्नि देवी के रूप में पूजते हैं, अग्नि की केश राशि, ठीक है। फिर दूसरा प्रकार स्ट्रोम्बली तुल्य, इंपॉर्टेंट है ये ध्यान रखना। स्ट्रोम्बली तुल्य पहले की अपेक्षा थोड़ा तीव्र उद्गार होता है। स्ट्रोम्बली तुल्य ज्वालामुखी में पहले की अपेक्षा थोड़ा तीव्र उद्गार होता है। कौन से देश में, तो इटली में, इटली में स्ट्रोम्बली तुल्य ज्वालामुखी कौन से देश में, तो इटली में, कौन से में, इटली में, ठीक है।
इसे भूमध्य सागर, भूमध्य सागर के सिसिली द्वीप पर फटा था। कहाँ फटा था? भूमध्य सागर के सिसिली द्वीप पर फटा था। और यहाँ पर हमेशा प्रकाशमान ही रहता है, तो इसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ भी बोलते हैं। वेरी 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 इंपॉर्टेंट। भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कौन से ज्वालामुखी बोलते हैं? तो स्ट्रोम्बली तुल्य ज्वालामुखी को, ठीक है। तो स्ट्रोम्बली तुल्य पहले के अपेक्षा से थोड़ा तीव्र उद्गार होता है, कौन से देश में? तो इटली में, ठीक है। भूमध्य सागर के सिसिली द्वीप पर फटा था और इसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ भी कहते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहते हैं? तो स्ट्रोम्बली तुल्य, ठीक है, ओके। अब तीसरा प्रकार बात करें Volcano ज्वालामुखी। Volcano या Volcano बोलते हैं इसे। इसकी आकृति फूल गोभी के समान होती है, कुछ इस प्रकार से हो जाती है इसकी आकृति फूल गोभी के समान। वैसे लगभग सभी की होती है, लेकिन इसकी विशेष है, ठीक है। तो वेल Volcano ज्वालामुखी की आकृति फूल गोभी के समान हो जाती है और इसका नाम किसके नाम पर रखा गया? तो लिपारी द्वीप के नाम पर इसका नाम माना गया। Volcano ज्वालामुखी का नाम लिपारी द्वीप के नाम पर माना गया। थोड़ा वैसे टफ टॉपिक माना जाता है ज्वालामुखी, ऐसा मत सोना, आप समझ में नहीं आ रहा, थोड़ा टफ होता है ये, ठीक है। तो आसानी से बात करेंगे। तो Volcano ज्वालामुखी इसकी आकृति फूल गोभी के समान होती है और इसका नाम लिपारी द्वीप के नाम पर माना गया, ठीक है। चौथा प्रकार विसुवियस या प्लिनी, इंपॉर्टेंट है, विसुवियस या प्लिनी। प्लिनी के बोलते हैं क्योंकि प्लिनी नामक व्यक्ति ने इसको खोजा था, विसुवियस को, ठीक है। माउंट विसुवियस कहाँ है? तो इटली के अंदर, ठीक है। इसका अलावा ज्यादा ऊंचा जाएगा विसुवियस या प्लिनी का जो लावा थोड़ा ज्यादा ऊंचा जाएगा। और पहली बार कब फटा था? तो ये 79 ईस्वी में, उनासी ईस्वी में फटा था, है ना। उसके बाद बहुत बार फटा ये, लेकिन पहली बार कब फटा तो उनासी ईस्वी, 79 ईस्वी में, ठीक है, ओके। फिर पांचवा प्रकार पीलियन तुल्य, सबसे खतरनाक ज्वालामुखी यही होता है। पीलियन तुल्य ज्वालामुखी सबसे खतरनाक ज्वालामुखी होता है, ठीक है। तो पीलियन तुल्य ज्वालामुखी कब फटा था? तो अठारह सौ तिरासी में जावा के सुंडा जलडमरू द्वीप पर फटा था। देखिए पीलियन तुल्य ज्वालामुखी अठारह सौ तिरासी में जावा के सुंडा जलडमरू द्वीप पर फटा था, सुंडा जलडमरू द्वीप पर फटा था, जिसमें छत्तीस हजार लोग मारे गए थे। वो सबसे खतरनाक ज्वालामुखी माना जाता है पीलियन तुल्य ज्वालामुखी, ठीक है। वापस रिपीट करते हैं, देखिए ज्वालामुखी प्रकार उद्गार के आधार पर, पहला हवाई द्वीप, हवाई प्रकार जो हवाई द्वीप पर फटा था, ठीक है, और इसमें शांत उद्गार होता है, लावा पृथ्वी पर फैल जाता है, ठीक है, और अग्नि की केश राशि अग्निदेवी के रूप में इसे पूजते हैं। दूसरा स्ट्रोम्बली तुल्य, पहले के अपेक्षा थोड़ा तीव्र उद्गार होता है, ठीक है, और भूमध्य सागर के सिसिली द्वीप पर फटा था, इसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ भी बोलते हैं, स्ट्रोम्बली तुल्य ज्वालामुखी, ठीक है। तीसरा Volcano ज्वालामुखी, इसकी आकृति फूल गोभी के समान हो जाती है, ठीक है, और इसका नाम लिपारी द्वीप के नाम आधार पर माना गया, किसका? Volcano ज्वालामुखी। चौथा विसुवियस या प्लिनी, प्लिनी नामक व्यक्ति ने इसको खोजा था, प्लिनी, विसुवियस या प्लिनी, इसका ला, लावा ज्यादा ऊंचा जाएगा और कब फटा था? पहली बार उनासी ईस्वी में फटा था, ठीक है। पांचवा प्रकार पीलियन तुल्य, सबसे खतरनाक ज्वालामुखी अठारह सौ तिरासी में जावा के सुंडा जम जल डमरू द्वीप पर फटा था, जिसमें छत्तीस हजार लोग मारे गए थे। स्क्रीनशॉट लीजिए, अब आगे बढ़ करते हैं।
के आधार पर ज्वालामुखी के वर्गीकरण की बात करें तो देखिए समय के आधार पर तीन प्रकार के ज्वालामुखी होते हैं और ये महत्वपूर्ण है। देखिए पहला कौन सा? हमेशा जागृत, दूसरा प्रसुप्त और तीसरा मृत। जागृत, प्रसुप्त और मृत ज्वालामुखी। पहला कौन सा है? जागृत। जागृत यानी जो हमेशा जगा हुआ रहता है, हमेशा सक्रिय, यानी इससे हमेशा लावा निकलता रहता है, जागृत। दूसरा प्रसुप्त यानी सोया हुआ है और सोया के अगर हम हाथ लगा दें फिर उठ जाएगा वो, यानी कभी भी फट सकता है। प्रसुप्त यानी कभी भी फट सकता है। और मृत या शांत, जो मर चुका है अब वो कभी नहीं फूटेगा, वो मृत या शांत ज्वालामुखी। तो ज्वालामुखी समय के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं, जागृत, प्रसुप्त और मृत। ठीक है, पहला जागृत ज्वालामुखी हमेशा सक्रिय होता है, सदैव लावा निकलता है। इसके उदाहरण कौन कौन से महत्वपूर्ण है और परीक्षा में प्रश्न यहीं से पुटअप होता है, इसलिए ये आपको याद होनी चाहिए। तो मैं सभी लिखा देता हूँ आपको, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है, उससे प्रश्न आपके बैठ जाएगा। ठीक है, तो जागृत ज्वालामुखी उदाहरण पहला एटना ज्वालामुखी। एटना कौन से देश में? इटली, इटली के सिसिली द्वीप पर। एटना ज्वालामुखी कहाँ? इटली में, इटली के सिसिली द्वीप पर। दूसरा स्ट्रोम्बली, स्ट्रोम्बली तुल्य ज्वालामुखी, ये भी कहाँ? इटली, जिसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ भी कहते हैं। बता दिया था पहले मैंने आपको। तो एटना इटली में सिसिली द्वीप पर और दूसरा स्ट्रोम्बली तुल्य इटली में। ठीक है, भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ बोलते हैं स्ट्रोम्बली तुल्य को। ठीक है, तीसरा सेंट हेलेना ज्वालामुखी कहाँ? ये यूएसए में। सेंट हेलेना ज्वालामुखी कहाँ? यूएसए में, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। ठीक है, चौथा कोटोपेक्सी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बार सीधा प्रश्न पूछा गया, कोटोपेक्सी ज्वालामुखी कौन से देश में है? तो कोटोपेक्सी ज्वालामुखी Ecuador, Cotopaxi Ecuador, Cotopaxi Ecuador, Cotopaxi Ecuador देश में स्थित है ज्वालामुखी। ठीक है, और विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो कोटोपेक्सी, कोटोपेक्सी ज्वालामुखी कौन से देश में? इक्वेडोर में, विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी, ऊंचा। ठीक है, ओके। फिर अगला है किलायू, हवाई द्वीप अमेरिका में है। किलायू ज्वालामुखी कहाँ? हवाई द्वीप अमेरिका में। ये विश्व का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है। ध्यान से सुनना मेरी बात को, विश्व का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी, सबसे ऊंचा नहीं बोल रहा हूं मैं, विश्व का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो किलायू ज्वालामुखी हवाई द्वीप अमेरिका में है। किलायू ज्वालामुखी विश्व का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी, सक्रिय। ठीक है, और भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी बैरन हवा के झोंके से, यानी बैरन द्वीप। बैरन द्वीप कहाँ? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी। पहले नारकोंडम भी था लेकिन अब मर चुका है, मृत है वो। तो एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी भारत का कौन सा है? बैरन द्वीप अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर है। ठीक है, तो बैरन द्वीप भारत में, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी। ठीक है, फिर प्रसुप्त, प्रसुप्त कभी भी फट सकता है, मुख्यतः तीन ही है आपको याद करने, विसुवियस एक तो, फिर दूसरा क्राकाटोआ और तीसरा फ्यूजियामा। देखिए विसुवियस, विसुवियस कहाँ? इटली में, क्राकाटोआ कहाँ? इंडोनेशिया में, और फ्यूजियामा जापान में। सीधा सीधा प्रश्न पूछा गया कि फ्यूजियामा ज्वालामुखी कहाँ? तो जापान में, क्राकाटोआ कहाँ? तो इंडोनेशिया में, विसुवियस कहाँ? तो इटली में। याद होना चाहिए। ट्रिक वगैरह अगर आप बना चाहो बना लो, जैसे विसु काका के फ्यूज उड़ गए, बनाने के लिए, समझाने के लिए बता रहा हूँ, वैसे ट्रिक इंपॉर्टेंट नहीं होती इतनी, लेकिन बनाना चाहो तो, तो विश्व काका के फ्यूज उड़ गए, ठीक है। तो प्रसुप्त ज्वालामुखी तीन है मुख्यतः, कौन से? विसुवियस इटली, क्राकाटोआ इंडोनेशिया और फ्यूजियामा जापान। विश्व काका के फ्यूज उड़ गए, विसुवियस इटली, क्राकाटोआ इंडोनेशिया और फ्यूजियामा जापान। क्लियर है। तीसरा अंतिम शांत या मृत ज्वालामुखी जो मर चुका है, अब कभी नहीं फटेगा, कौन कौन से? कोहे सुल्तान, कौन से देश में? Iran. Koh Sultan Iran, Deoband Iran, Popa Myanmar. Video 2021 ग्राम विकास अधिकारी 2021 के प्री पेपर में पूछा गया था कि पोपा ज्वालामुखी कौन से देश में? पोपा म्यांमार पूछा गया, ध्यान रखना। तो पोपा म्यांमार के अंदर। किलिमंजारो तंजानिया के अंदर पड़ता है, अफ्रीका महाद्वीप के अंदर। किलिमंजारो अफ्रीका महाद्वीप सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है, तो किलिमंजारो माउंट किलिमंजारो है या नहीं? तो किलिमंजारो तंजानिया अफ्रीका के अंदर है, ठीक है। एकांगुआ, माउंट एकांगुआ एंडीज पर्वत की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला दक्षिण अमेरिका, बताया था मैंने आपको। तो एकांगुआ सबसे ऊंचा मृत ज्वालामुखी है, विश्व का सबसे ऊंचा मृत ज्वालामुखी कौन सा है? तो एकांगुआ, माउंट एकांगुआ है ना, तो एकांगुआ। रिपीट करते हैं वापस, समय के आधार पर ज्वालामुखी तीन प्रकार के पाए जाते हैं, जागृत, प्रसुप्त और मृत। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। जागृत के कौन कौन से उदाहरण है? एटना इटली के सिसिली द्वीप पर, स्ट्रोम्बोली तुल्य इटली में, भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ बोलते हैं, सेंट हेलेना यूएसए में, कोटोपेक्सी इक्वेडोर में विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी, ठीक है। और किलायू हवाई द्वीप अमेरिका में विश्व का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी, ठीक है। बैरन द्वीप भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पड़ता है, ठीक है। फिर बात करें प्रसुप्त, कभी फट सकते तीन है, विश्व काका के फ्यूज उड़ गए, विसुवियस इटली, क्राकाटोआ इंडोनेशिया और फ्यूजियामा जापान, ठीक है। और शांत या मृत ज्वालामुखी जो मर गया है कौन कौन से? को सुल्तान और देवबंद ईरान के अंदर, पोपा म्यांमार के अंदर पूछा गया ग्राम विकास अधिकारी में, Popa Myanmar, Kilimanjaro Tanzania Africa के अंदर, और माउंट एकांगुआ सबसे ऊंचा मृत ज्वालामुखी, ठीक है, दक्षिण अमेरिका के अंदर। ठीक, स्क्रीनशॉट लीजिए, कुछ महत्वपूर्ण बिंदु मैं आपको करवाता हूं, इससे इसके बाद पूरा टॉपिक खत्म हो जाएगा, ठीक है। विशेष बिंदुओं की हम बात करते हैं तो देखिए गीजर या गैसर, गीजर, गीजर क्या करता है? पानी गर्म करता है, ठीक है। तो गीजर ये आइसलैंड भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है तेजी से उछलता हुआ। गीजर या गैसर ये क्या आइसलैंड भाषा का शब्द है जिसका अर्थ है तेजी से उछलता हुआ, ठीक है। इसमें क्या क्या होते हैं? तो गर्म पानी प्लस वाष्प निकलते हैं, गर्म पानी प्लस वाष्प निकलते हैं गीजर के अंदर, गर्म पानी होता है और वाष्प निकलते हैं। सर्वाधिक कहाँ? तो Alaska, very very important. Geyser सर्वाधिक कहाँ देखने को मिलते हैं? तो अलास्का में। और कौन से राष्ट्रीय उद्यान में? तो यूएसए के येलोस्टोन, येलोस्टोन नेशनल पार्क में, यूएसए के येलोस्टोन नेशनल पार्क में सर्वाधिक देखने को मिलते हैं अपने को गीजर, ठीक है। रिपीट करते हैं, गीजर या गीजर ये आइसलैंड भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है तेजी से उछलता हुआ। अलास्का में सर्वाधिक पाए जाते हैं, गर्म पानी प्लस वाष्प निकलते हैं, और यूएसए का येलोस्टोन नेशनल पार्क इसके लिए प्रसिद्ध है, ठीक है, गीजर या गैसर। फिर बात करें धुआरे, बहुत बार पूछा गया, इंपॉर्टेंट है धुआरे। धुआरे, धुआरे में क्या होता है? जल वाष्प plus sulphur dioxide plus hydrochloric अम्ल, जल वाष्प plus SO two plus H C L. धुआरे में क्या होता है? जल वाष्प plus SO two plus H C L.
ठीक है, सर्वाधिक धुआरे अलास्का में पाए जाते हैं। अब अलास्का में भी कहाँ पाए जाते हैं, ये भी वीडियो में पूछा गया था ग्राम विकास अधिकारी प्रिय पेपर में। तो ये काटमाई राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं अलास्का के अंदर। तो सर्वाधिक धुआरे अलास्का में काटमाई राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं। ठीक है, और अलास्का को दस हजार धुआरे घाटी स्थित है अलास्का में। अलास्का में ही दस हजार धुआरे घाटी स्थित है। अपने झरना होता है झरना, तो झरना ऐसा निकलता है वहाँ धुआरे यानी धुआं ही धुआं निकलने लगता है, उसे बोलते धुआरे, धुआं निकलता है। ठीक है, तो धुआरे जलवाष्प plus S O two plus H C L होती है और सर्वाधिक धुआरे अलास्का के काटमाई राष्ट्रीय उद्यान में है, अलास्का के काटमाई राष्ट्रीय उद्यान में है। और अलास्का में ही दस हजार धुआरों की घाटी है, अलास्का में ही दस हजार धुआरों की घाटी है। बहुत बार प्रश्न पूछा गया दस हजार धुआरों की घाटी कहाँ स्थित है, तो अलास्का में। कहाँ स्थित है? अलास्का में। ठीक है, ओके। अब विशेष लगाइए आपको पॉइंट लिखने, सर्वाधिक ज्वालामुखी कौन से महासागर में आते हैं, कहाँ आते हैं, तो परिप्रशांत मेखला में आते हैं। सर्वाधिक ज्वालामुखी परिप्रशांत मेखला में आते हैं और इसीलिए इसे क्या बोलते हैं, अग्नि वलय कहते हैं, यानी रिंग ऑफ फायर। बहुत बार प्रश्न पूछा गया कि सर्वाधिक ज्वालामुखी कहाँ आते हैं, तो परिप्रशांत मेखला में। कहाँ आते हैं? परिप्रशांत मेखला में। या ऐसे पूछ लेते हैं अग्नि वलय कहाँ स्थित है, तो भी परिप्रशांत मेखला में, या रिंग ऑफ फायर कहाँ स्थित है, तो भी परिप्रशांत मेखला में। याद होना चाहिए आपको। तो देखिए सर्वाधिक ज्वालामुखी परिप्रशांत मेखला में आते हैं, इसे ही अग्नि वलय कहते हैं, यानी रिंग ऑफ फायर कहते हैं। ठीक है, फिर सर्वाधिक ज्वालामुखी वाला देश कौन सा है, तो इंडोनेशिया। ध्यान से सुनना, सर्वाधिक ज्वालामुखी वाला देश कौन सा? इंडोनेशिया। जबकि सर्वाधिक भूकंप वाला देश कौन सा, तो जापान। सर्वाधिक ज्वालामुखी वाला देश इंडोनेशिया, सर्वाधिक भूकंप वाला देश जापान। इसलिए जापान के ज्यादातर घर लकड़ी के बनाए जाते हैं और सरकार परमिशन देती है घर बनाने की संख्या को। ठीक है, यानी सरकार अनुसार ही वहां पे घर बनते हैं। ठीक है, तो सर्वाधिक ज्वालामुखी वाला देश इंडोनेशिया और सर्वाधिक भूकंप वाला देश तो जापान। ठीक है, हाल ही में खोजा गया विशाल ज्वालामुखी कौन सा, तो पामुमासी। हाल ही में खोजा गया विशाल ज्वालामुखी कौन सा, तो पामुमासी। कहाँ में? प्रशांत महासागर में। कहाँ पे? प्रशांत महासागर में। ठीक है, तो हाल ही में खोजा गया विशाल ज्वालामुखी पामुमासी कहाँ स्थित है? प्रशांत महासागर में। ठीक है, और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है। अगर आपसे पूछ ले किस महाद्वीप में कोई भी ज्वालामुखी नहीं है, एक भी ज्वालामुखी नहीं है, तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है। मैंने आपको ज्वालामुखी पूरा विस्तार से कराया है और किसी भी एग्जाम में इससे प्रश्न बाहर आने की संभावना बहुत ही कम रहेगी। अगर आपको नहीं आया तो किसी को नहीं आएगा, ऐसा मान लो, क्योंकि मैंने बहुत सारे बहुत सारी जगहों से मैटर लिया, उसका सार निकाल के आपको नोट्स के आधार पर समझाया। कैसा आपको लगा आप जरूर बताना, और भी एजुकेशन वीडियो के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहिए। ठीक है, धन्यवाद।